हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम tribes of Europa web series के बारे में बात करेंगे। मूवी का साल दो का है, जहां हमें पता चलता है कि 31 दिसंबर दो को पूरी दुनिया में एक साथ इलेक्ट्रिसिटी कट जाती है। सारे फ़ोन्स, रेडियो, टीवीज काम करना बंद कर देते हैं, यानी पूरी दुनिया अचानक ब्लैकआउट हो जाती है और सारी दुनिया में अराजकता फैलने लगती है, जिससे पूरी दुनिया तबाह हो जाती है। इसलिए लोग अब छोटे छोटे ट्राइब्स में बंटकर रह रहे हैं, लेकिन पूरे यूरोपा में ट्राइब्स के वर्चस्व की लड़ाई चल रही होती है और ये ट्राइब्स अब 31 दिसंबर दो हज़ार उनतीस को ब्लैक दिसंबर भी कहते हैं। मूवी शुरू होती है और हम देखते हैं तीन भाई बहन को, जिनका नाम लिव, कियानो और एलिया होता है। ये तीनों जंगल में शिकार कर रहे होते हैं, तभी इन्हें एक एयरक्राफ्ट दिखाई देता है जो जंगल के दूसरे साइड पर क्रैश हो जाता है। कियानो कहता है कि हमें जाकर चेक करना चाहिए कि उस एयरक्राफ्ट में क्या है, पर लिव मना कर देती है। तभी एलिया लिव से कहता है कि यह एरोप्लेन नई दुनिया से आया हुआ लगता है, क्योंकि ब्लैक दिसंबर से पहले ऐसा एरोप्लेन पूरी दुनिया में नहीं था। लेकिन लिव उन्हें अपने कबीले में चलने को बोलती है, जो इस जंगल के बीच में रहते हैं और इनके कबीले का नाम ओरिजिनीज होता है। ओरिजिनीज कबीला बहुत ज़्यादा एंटी टेक्नोलॉजी होता है, क्योंकि इनका मानना है कि टेक्नोलॉजी ने ही पूरी दुनिया को बर्बाद किया, इसलिए वे दुनिया से अलग जंगल में रहते हैं ताकि वे सुरक्षित रहें। घर पहुंचने के बाद लिव उस एयरक्राफ्ट के बारे में अपने पिता को बताती है, जो इस कबीले का सरदार होता है। आगे हमें दिखाते हैं क्रो कबीले के सरदार को, जिसका नाम कैपिटान होता है। तभी वहाँ वार-वार आती है और कैपिटान को बताती है कि उसके सोल्जर ने एक एयरक्राफ्ट को शूट किया है, जो शायद एटलांटियन एयरक्राफ्ट था, और वह एयरक्राफ्ट साउथ फॉरेस्ट के साइड क्रैश हुआ, जो क्रिम्सन कबीले की टेरिटरी है। हमें उस एयरक्राफ्ट को सबसे पहले ढूंढना चाहिए, इससे पहले कि वह एयरक्राफ्ट दुश्मनों के हाथ लग जाए। यह सुनकर कैप्टन काफ़ी खुश होता है और कहता है अगर उसे एटलांटियन टेक्नोलॉजी मिल जाए तो वह पूरे यूरोपा कॉन्टिनेंट पर राज कर सकता है। और कैप्टन वावारा से कहता है कि अगर तुम एटलांटियन टेक्नोलॉजी को लाने में कामयाब हुई तो तुम्हें हाई लॉर्ड की पोजीशन मिलेगी। फिर वावारा उस एयरक्राफ्ट को ढूंढने के लिए निकल जाती है। यहाँ हम तीनों भाई बहनों को बात करते हुए देखते हैं। कियानो कहता है चाहे कुछ भी हो जाए पर वह कल उस एयरक्राफ्ट को देखने जाएगा। हो सकता है उसे वहाँ जाने से ब्लैक दिसंबर के बारे में कुछ पता चले कि पुरानी दुनिया क्यों खत्म हुई। इसलिए वह लिव और एलिया दोनों को भी साथ चलने के लिए कहता है, पर वे दोनों मना कर देते हैं। आगे हमें दिखाते हैं कि एलिया ने आज पहली बार शिकार किया, इसलिए पूरा ओरिजिन्स कबीला उसे बड़े होने की शुभकामनाएं देता है।
साथ ही उसके हाथ पर ओरिजिन्स कबीले का टैटू गोद कर उसे ओरिजिन्स कबीले का सदस्य बनाते हैं। इसके बाद सभी जश्न मनाकर सोने चले जाते हैं। अगली सुबह ये तीनों भाई बहन अपने पिता और कुछ ओरिजिनिस के साथ एयरक्राफ्ट को ढूँढने के लिए जाते हैं, जहां उन्हें एयरक्राफ्ट को मिलता है, पर वह एयरक्राफ्ट पूरी तरह से खराब हो गया था। एयरक्राफ्ट को देखकर लिव अपने पिता से पूछती है कि क्या ब्लैक दिसंबर से पहले भी ऐसी चीज़ें होती थी? उसके पिता कहते हैं, उन्होंने ब्लैक दिसंबर से पहले बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन, स्पेसक्राफ्ट देखे हैं, लेकिन ऐसा एयरक्राफ्ट ब्लैक दिसंबर से पहले धरती पर मौजूद ही नहीं था। इधर एलिया को एयरक्राफ्ट से कुछ दूरी पर ब्लैक सा क्यूब मिलता है। वह उस क्यूब को ले लेता है और उसके बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताता। फिर वह उस क्यूब को लेकर अपने सीक्रेट प्लेस पर जाता है, जहां वह पुराने समय के बहुत सारी चीज़ों को इकट्ठा करके रखता है, जैसे पुराने समय के keyboard, DVDs, video games, smartphones, newspapers, खिलौने और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें। और वह इस क्यूब को भी वहीं रखने के लिए आता है, लेकिन उसका पीछा करते हुए एटलांटियन पायलट भी वहां आ जाता है, जिसे बहुत ज़्यादा चोट लगी थी और उसका खून भी बह रहा था। एलिया उसकी मदद करने के लिए कहता है, लेकिन एटलांटियन पायलट केवल एक ही बात कहता है कि उसका क्यूब कहीं खो गया है और एलिया किसी को भी ना बताए कि वह यहाँ पर है। फिर एलिया अपने कबीले में जाता है ताकि वह इसके लिए कुछ मेडिसिन ले आए, पर लिव एलिया को मेडिसिन ले जाते हुए पकड़ लेती है और वह एलिया से पूछती है कि तुम ये मेडिसिन लेकर कहाँ जा रहे हो। एलिया के पास इसका कोई जवाब नहीं था, इसलिए वह एटलांटियन पायलट के बारे में उसे सब कुछ बता देता है। फिर ये तीनों भाई बहन एटलांटियन पायलट को अपने कबीले में लेकर आते हैं और इसका इलाज करते हैं, जिससे वह ठीक हो जाता है। थोड़ी देर बाद एलिया उसे वह क्यूब देता है, जिसे पाकर एटलांटियन पायलट बहुत खुश था और वह एलिया से मदद मांगता है। एलिया उसकी मदद करने के लिए मान जाता है। तब एटलांटियन पायलट उससे कहता है कि तुम्हें मेरे लोगों को एक मैसेज देना होगा और उन्हें बताना होगा कि ईस्ट से कुछ आ रहा है, कुछ जो बहुत ज़्यादा डेंजरस है। फिर एलिया एटलांटियन पायलट से पूछता है कि तुम्हें पता है कि पुरानी दुनिया कैसे खत्म हुई और ब्लैक दिसंबर के दिन क्या हुआ था। एटलांटियन क्यूब के तरह इशारा करते हुए कहता है कि इस क्यूब में तुम्हारे हर एक क्वेश्चन का आंसर है, बस तुम्हें इस क्यूब को मेरे लोगों तक पहुंचाना होगा। तभी वहाँ एलिया का पिता आ जाता है और वह एलिया को अटलांटियन पायलट से दूर जाने को कहता है, क्योंकि किसी भी बाहरी आदमी को ओरिजिन्स कबीले में लाना उनके रूल्स के खिलाफ है। फिर वह पूरे कबीले को लड़ाई के लिए तैयार रहने को कहता है और उन्हें बताता है कि कुछ खतरनाक क्रोस इस एटलांटियन पायलट को खोज रहे हैं और वे किसी भी समय यहाँ पर आ सकते हैं। इसके बाद पूरा कबीला लड़ाई के लिए तैयार होने लगता है और थोड़ी ही देर में क्रोज वहाँ पर आ जाते हैं।
यहाँ एलिया का पिता वावारा से कहता है वह उसे एटलांटियन पायलट देने को तैयार है और वह क्रोस से लड़ाई नहीं करना चाहते, लेकिन वावारा इसकी बातों को इग्नोर कर देती है और वह एक ओरिजिनिस को मार देती है, जिससे दोनों कबीले के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के बीच में मौका पाकर एलिया उस एटलांटियन पायलट के पास जाता है, जहां एटलांटियन पायलट उस क्यूब से अपने आंखों को स्कैन करता है। फिर वह क्यूब हवा में उड़कर एलिया के आंख को स्कैन करता है। फिर एटलांटियन एलिया से कहता है कि अब तुम्हें ही इस क्यूब की रक्षा करनी होगी। फिर एलिया उस क्यूब को लेकर वहां से भाग जाता है। इधर ओरिजिनिस कबीले के लोग मारे जाते हैं। कुछ बचे हुए ओरिजिनिस खुद को क्रोस के सामने सरेंडर कर देते हैं। क्रोस बचे हुए सभी ओरिजिनिस को बंदी बना लेते हैं, जिनमें कियानो और उसके पिता भी होते हैं। जबकि लिव को क्रोस चाकू मारकर घायल कर देते हैं और लिव वहीं बेहोश हो जाती है और फर्स्ट एपिसोड इधर ही खत्म हो जाता है। अब आगे यह देखना है कि एलिया उस क्यूब को लेकर वहां से भाग पाता है या फिर क्रोज उसे पकड़ लेते हैं। इसके आगे का जानने के लिए आपको कल तक का इंतज़ार करना होगा, क्योंकि कल मैं इस वेब सीरीज़ का अगला एपिसोड अपलोड करूंगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।